राजस्थान के मुख्यमंत्री Bhajan Lal Sharma पिछले चौंतीस वर्षों से राजनीति में सक्रिय रहे हैं। इस बार भारतीय जनता पार्टी से पहली बार विधायक बनकर आने वाले Bhajan Lal Sharma को राजस्थान का मुख्यमंत्री बनाया गया। लेकिन उनके राजनीतिक करियर में एक समय ऐसा भी आया जब उन्होंने BJP से बगावत करते हुए चुनावी ताल ठोक दी थी। Bhajan Lal Sharma ने एक बार भारतीय जनता पार्टी के बागी उम्मीदवार के रूप में चुनाव लड़ा और अपनी जमानत तक जब्त करवा दी थी। ये बात 2003 की विधानसभा चुनावों की है, जब Bhajan Lal Sharma ने राजस्थान सामाजिक न्याय मंच का प्रतिनिधित्व करते BJP के बागी के रूप में भरतपुर के नदबई से विधानसभा चुनाव लड़ा। हालांकि वह इस चुनाव में बुरी तरह से हार चुके थे। उन्हें सिर्फ पाँच हजार नौ सौ उनहत्तर वोट ही हासिल हुए। इस चुनाव में शर्मा पांचवें स्थान पर रहे, जिसमें उनकी जमानत तक जब्त हो गई थी। तब निर्दलीय उम्मीदवार कृष्ण नेन्द्र कौर ने सत्ताईस हजार दो सौ निन्यानवे वोट प्राप्त करके चुनाव जीता। कृष्णेंद्र कौर ने बहुजन समाज पार्टी के संजय सिंह, कांग्रेस के यशवंत सिंह रामू और BJP के जितेंद्र सिंह को अच्छे अंतर से हराया। तब के चुनाव में पांचवें नंबर पर रहने वाले Bhajan Lal Sharma इस बार विधायक बने और एक आश्चर्यजनक कदम में BJP ने मंगलवार को पहली बार विधायक बने Bhajan Lal Sharma को राजस्थान का अगला मुख्यमंत्री बना दिया। पच्चीस नवंबर को विधानसभा चुनाव में जयपुर जिले के सांगानेर से चुने गए शर्मा BJP की राज्य इकाई में पदाधिकारी रहे। भरतपुर के निवासी होने के कारण चुनाव से पहले सांगानेर में कुछ लोगों ने शर्मा को बाहरी करार किया था। हालांकि उन्होंने कांग्रेस के पुष्पेंद्र भारद्वाज को अच्छे मतों से हराया। Bhajan Lal Sharma, जिन्हें पार्टी संगठन और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ दोनों के करीबी माना जाता है, वो BJP के चार प्रदेश अध्यक्षों अशोक परनामी, मदन लाल सैनी, Satish Poonia और CP Joshi के तहत राज्य महासचिव रहे हैं। Bhajan Lal Sharma, जिन्हें मुख्यमंत्री बनाया गया है, पहली बार जो कि विधायक बने, चुनाव लड़ा और चुनाव जीते। उसके बाद ये आश्चर्यजनक फैसला जो BJP की ओर से लिया गया है, पहली बार विधायक बनने वाले व्यक्ति को मुख्यमंत्री बनाना, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। और ये BJP का जो मॉडल है, सोच है, उसको दर्शा रहा है कि BJP हर किसी को मौका देना चाहती है। और इस बार BJP ने तीनों ही राज्यों में एक नए चेहरे को उतारने की जो कोशिश की थी वो काफ़ी अच्छी लगी, लोगों को भी काफ़ी पसंद आ रही है। और BJP की ओर से दिखाया जा रहा है कि BJP जो है वो किसी एक पे टिकने वाली नहीं है। BJP हर किसी को मौका देती है, चाहे वो पहली बार विधायक क्यों ना बना हो या फिर जो काफी समय से राजनीति में सक्रिय हो। मतलब किसी एक को लेकर BJP हमेशा आगे नहीं बढ़ती रहेगी, हर किसी को अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। यही वजह थी कि कल जो विधायक है वो काफी उत्साहित भी नजर आए थे, क्योंकि BJP की ओर से किसी भी सीएम का चेहरा रिवील नहीं किया गया था।
आ, किसी का भी नाम रिवील नहीं था, इस वजह से हर एक विधायक ये सोचकर आगे आ रहा था, ये सोचकर काफ़ी उत्साहित भी था, कट काफ़ी उत्सुक भी था कि आखिर क्या हो सकता है, किसका नाम हो सकता है, कहीं उनका नाम ना हो। और बिल्कुल वैसा ही हुआ। बीजेपी ने पहली बार विधायक रहे Bhajan Lal Sharma को मुख्यमंत्री के तौर पर चुन लिया। राजस्थान के मुख्यमंत्री Bhajan Lal Sharma पिछले चौंतीस वर्षों से राजनीति में सक्रिय रहे हैं। इस बार भारतीय जनता पार्टी से पहली बार विधायक बनकर आने वाले Bhajan Lal Sharma को राजस्थान का मुख्यमंत्री बनाया गया। लेकिन उनके राजनीतिक करियर में एक समय ऐसा भी आया जब उन्होंने बीजेपी से बगावत करते हुए चुनावी ताल ठोक दी थी। Bhajan Lal Sharma ने एक बार भारतीय जनता पार्टी के बागी उम्मीदवार के रूप में चुनाव लड़ा और अपनी जमानत तक जब्त करवा दी थी। ये बात 2003 की विधानसभा चुनावों की है, जब Bhajan Lal Sharma ने राजस्थान सामाजिक न्याय मंच का प्रतिनिधित्व करते हुए बीजेपी के बागी के रूप में भरतपुर के नदबई से विधानसभा चुनाव लड़ा। हालांकि वह इस चुनाव में बुरी तरह से हार चुके थे। उन्हें सिर्फ पाँच हजार नौ सौ उनहत्तर वोट ही हासिल हुए। इस चुनाव में शर्मा पांचवें स्थान पर रहे, जिसमें उनकी जमानत तक जब्त हो गई थी। तब निर्दलीय उम्मीदवार कृष्ण नेन्द्र कौर ने सत्ताईस हजार दो सौ निन्यानवे वोट प्राप्त करके चुनाव जीता। कृष्णेंद्र कौर ने बहुजन समाज पार्टी के संजय सिंह, कांग्रेस के यशवंत सिंह रामू और बीजेपी के जितेंद्र सिंह को अच्छे अंतर से हराया। तब के चुनाव में पांचवें नंबर पर रहने वाले Bhajan Lal Sharma इस बार विधायक बने और एक आश्चर्यजनक कदम में बीजेपी ने मंगलवार को पहली बार विधायक बने Bhajan Lal Sharma को राजस्थान का अगला मुख्यमंत्री बना दिया। 25 नवंबर को विधानसभा चुनाव में जयपुर जिले के सांगानेर से चुने गए शर्मा बीजेपी की राज्य इकाई में पदाधिकारी रहे। भरतपुर के निवासी होने के कारण चुनाव से पहले सांगानेर में कुछ लोगों ने शर्मा को बाहरी करार किया था। हालांकि उन्होंने कांग्रेस के पुष्पेंद्र भारद्वाज को अच्छे मतों से हराया। Bhajan Lal Sharma, जिन्हें पार्टी संगठन और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ दोनों के करीबी माना जाता है, वो बीजेपी के चार प्रदेश अध्यक्षों अशोक परनामी, मदन लाल सैनी, Satish Poonia और CP Joshi के तहत राज्य महासचिव रहे हैं। Bhajan Lal Sharma, जिन्हें मुख्यमंत्री बनाया गया है, पहली बार जो कि विधायक बने, चुनाव लड़ा और चुनाव जीते, उसके बाद ये आश्चर्यजनक फैसला जो बीजेपी की ओर से लिया गया है, पहली बार विधायक बनने वाले व्यक्ति को मुख्यमंत्री बनाना, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। और ये बीजेपी का जो मॉडल है, सोच है, उसको दर्शा रहा है कि बीजेपी हर किसी को मौका देना चाहती है। और इस बार बीजेपी ने तीनों ही राज्यों में एक नए चेहरे को उतारने की जो कोशिश की थी वो काफ़ी अच्छी लगी, लोगों को भी काफ़ी पसंद आ रही है। और बीजेपी की ओर से दिखाया जा रहा है कि बीजेपी जो है वो किसी एक पे टिकने वाली नहीं है। बीजेपी हर किसी को मौका देती है, चाहे वो पहली बार विधायक क्यों ना बना हो या फिर जो काफी समय से राजनीति में सक्रिय हो। मतलब किसी एक को लेकर बीजेपी हमेशा आगे नहीं बढ़ती रहेगी, हर किसी को अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। यही वजह थी कि कल जो विधायक है वो काफ़ी उत्साहित भी नजर आए थे, क्योंकि बीजेपी की ओर से किसी भी सीएम का चेहरा रिवील नहीं किया गया था, आ, किसी का भी नाम रिवील नहीं था। इस वजह से हर एक विधायक ये सोचकर आगे आ रहा था, ये सोचकर काफ़ी काफ़ी उत्सुक भी था कि आखिर क्या हो सकता है, किसका नाम हो सकता है, कहीं उनका नाम ना हो। और बिल्कुल वैसा ही हुआ। बीजेपी ने पहली बार विधायक रहे Bhajan Lal Sharma को मुख्यमंत्री के तौर पर चुन लिया।